So hello everyone, once again very welcome back to video, once again very welcome back to options trading से रिलेटेड यार और भी एक वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो अगर जो यार आप एक वैसे ट्रेडर हो जिसका कि यार कैपिटल आप सभी का एक बार, दो बार, चार बार, पाँच बार, दस बार ब्लो आउट हो चुका है, यानी कि कैपिटल आपका पूरा खत्म हो जाता है, दस हज़ार रुपये लाते हो options trading करने के लिए, आप लोग अगर जो options trading पिछले एक सप्ताह से एक महीना, दो महीना, चार महीना, छः महीने से कर रहे हो, लेकिन आपका यही मिस्टेक बार बार बना हुआ है कि आप लोग कैपिटल लाते हो, आपका कैपिटल ब्लो आउट हो जाता है, यानी कि सारा कैपिटल खत्म, दस हज़ार लाए फिर से फाइनली लॉस, फिर से फाइनली पंद्रह हज़ार लाए लॉस, बीस हज़ार लाए लॉस, आपका यानी कि हमेशा बार बार जो है आपका डीमेट अकाउंट खाली हो जाता है, हमेशा सारा का सारा कैपिटल आते है सारा का सारा फाइनली लॉस हो जाता है। तो इस वीडियो में यार फाइनली यही मैं सॉल्यूशन देने वाला हूं। एंड हम लोग स्ट्रेटजी के बारे में बात करने सबसे पहले पोजीशन साइजिंग, पीएस स्ट्रेटजी, उसके बाद फिर risk per trade, RPD strategy के बारे में, risk पर risk पर risk per trade के बारे में, आरपीटी स्ट्रेटजी यानी कि पर ट्रेड में आप लोग कितना रिस्क लोगे, एंड आरपीडी यानी कि रिस्क पर डे, आपका इस इन तीनों स्ट्रेटजी के बारे में बात करने वाला है, जिसके बेसिस पे आप सभी का भाई साहब अगर जो आप लोग दस हज़ार लाते हो, आपका अगले दो दिनों में फाइनली आपका कैपिटल ब्लो आउट हो जाता है, कैपिटल फाइनली आपका लॉस हो जाता है, तो आपको एटलीस्ट इस बड़े बड़े लॉसेस को आपको कंट्रोल आप लोग कर पाओगे एंड आपका बड़ा लॉस जो है आप सभी का नहीं हो पाएगा। इससे पहले भाई साहब चैनल पे अगर जो नए हो, मेक श्योर आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमारे चैनल पे Options trading से रिलेटेड और बहुत सारे एंड खास करके सिर्फ और सिर्फ Options trading से रिलेटेड ही वीडियोज आते रहता है ना। सो मेक श्योर चैनल पे आप लोग नए हैं, चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर दीजिएगा। एंड फाइनली हमारा देख सकते हो इस तरीके से है ना, फाइनली एक, एक लाख पचास हज़ार सब्सक्राइबर भी कंप्लीट हो जा हो, होने वाला है। जितना जल्द से जल्द आप लोग दो लाख दो लाख अढ़ाई लाख सब्सक्राइबर आप लोग कंप्लीट करवाइए है ना, तब ये थोड़ा सा और भी मजा आएगा। चलिए फाइनली वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। Options trading डेली प्रॉफिट होगा, बड़ा लॉस कभी नहीं होगा। beginners का TRADING अकाउंट खाली हो जाता है। जैसे कि मैंने बताया कि अगर जो आप बिगिनर हो, आपका सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि भाई साहब दस हज़ार लाया फाइनली लॉस हो गया, फिर से किसी दोस्त से मांगा दस हज़ार रुपये, नहीं भाई साहब वो लॉस को मेरे को रिकवर करना है, फिर से फाइनली आपका लॉस हो गया है ना। Solution risk per trade, risk per day, यानी कि एक दिन में आपको किसका कितना रिस्क लेना है आपको कैसे पता चलेगा, ताकि आपका कैपिटल जो आप लोग लाते हो दस हज़ार फाइनली लॉस हो जाता है, पूरा का पूरा कैपिटल खाली हो जाता है, वो आपको उतना बड़ा लॉस नहीं हो रहा होगा है ना। सबसे पहले मैं यहाँ पे एक कैलकुलेशन आपसे को बताना चाहूँगा। भाई साहब मान करके चलिए कि आप एज ए एग्जाम्पल मैंने लिया हुआ है कि पचास हज़ार रुपये आपने लाया, पचास हज़ार रुपये से आपने दस हज़ार रुपये का प्रॉफिट किया, साठ हज़ार रुपये हो गया। साठ हज़ार रुपये से फिर से आपने दस हज़ार का प्रॉफिट किया, सत्तर हज़ार हो गया। सत्तर हज़ार से फाइनली एक ही ट्रेड में या फिर एक दिन में आप चार से पाँच ट्रेड किए, स्टार्टिंग का दो ट्रेड फाइनली आपका लॉस गया, उस लॉस वाले ट्रेड को फाइनली नहीं नहीं भाई साहब आज लॉस कैसे जा सकता है, आज ही मेरे को इस लॉस को रिकवर करना है एंड आज का दिन तो मेरे को प्रॉफिट में ख़त्म करना है। इस चक्कर में आपने ओवर TRADING किया, आपका एक ही दिन में आपका तीस हज़ार का लॉस हुआ, यानी कि पचास हज़ार से दस दस हज़ार रुपया जिस तरीके से आपने प्रॉफिट किया था दो दिन में बीस हज़ार, पचास हज़ार का कैपिटल आपने सत्तर हज़ार तो बनाया, लेकिन आपका एक ही दिन में ओवर TRADING की वजह से मार्केट में यानी कि फाइट करने की वजह से कहीं ना कहीं है ना ये हो जाता है, ग्रीडनेस की वजह से, लालच की वजह से आपका चालीस हज़ार रुपया आपका फाइनली रह गया ना, यानी कि पचास हज़ार से चालीस रुपया। उसके बाद फाइनली नेक्स्ट दिन फिर से फाइनली दो बीस हज़ार रुपये के, क्योंकि आपका माइंडसेट साइकोलॉजी आपका खराब हो चुका है, आपने तीस हज़ार रुपया एक ही दिन में आपने लॉस कर दिया है, दस दस हज़ार रुपया दस दो दिन का तो आपका प्रॉफिट हुआ, लेकिन एक ही दिन में आपका आपने तीस हज़ार का आपने लॉस कर दिया। तो कहीं ना कहीं ये जो लॉस करोगे ना, इसको रिकवर करने के चक्कर में आप अगले दिन फिर से बीस हज़ार रुपया लॉस करोगे। एंड यही हर चीज़ें आपके साथ होता है। आप लोग कॉमेंट में कीजिएगा क्या सच में ये जो मैंने एग्जाम्पल लिया वो यही आपके साथ होता है या फिर नहीं होता है ना। उसके बाद फाइनली बीस हज़ार बचा, बीस हज़ार का फिर से फाइनली लॉस हो गया आपका जीरो, यानी कि पचास हज़ार का कैपिटल जीरो। या फिर आपका कई बार ऐसा होता है कि भाई साहब प्रॉफिट तो होता ही नहीं है, पचास हज़ार लाया आज पाँच हज़ार का लॉस, कल फिर से दस हज़ार का लॉस, फिर से फाइनली परसों पाँच हज़ार का लॉस, इस तरीके से आपका जर्नी रहता है। फिर से आप पचास हज़ार लॉस होगा, फिर से बीस हज़ार लाओगे, फिर से आप तीस हज़ार लाओगे, इस तरीके से आपका लॉस होते रहता है। अब फाइनली हम लोग सॉल्यूशन के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले भाई साहब risk management. Risk management यार एक्चुअली दो टाइप का होता है ना, यहाँ पे दो टाइप का होता है Risk management. सबसे पहले, पहले तो आप लोग है ना, सबसे पहला तो रिस्क भाई साहब की <laughs> मैं तो ट्रेड में एंट्री नहीं करूंगा। बहुत सारे लोग <laughs> है ना, मैं लाइव सेशन में आया रहता हूँ, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर मेरे को तो ट्रेड में एंट्री नहीं करना है क्योंकि मेरे को लग रहा है ना कि यहाँ पे डर लग रहा है, है ना। तो भाई साहब आपको अगर जो ट्रेड में एंट्री करने से डर, डर लगता है तो सबसे पहला तो सबसे बड़ा Risk management कि भाई आप ट्रेड ही नहीं करो, है ना, trading से ही दूर रहो, सबसे बड़ा एकदम से जीरो रिस्क है, आप ट्रेड करो ही नहीं, है ना। तो ये तो खैर भाई साहब ट्रेड नहीं करने वालों के लिए, अगर जो आप रिस्क नहीं चाहते तो आपको trading छोड़ना पड़ेगा, है ना। तो एक्चुअली यार दो टाइप का रिस्क होता है। सबसे पहले तो आपको लोग स्टॉप लॉस को यानी कि अपने अकॉर्डिंग मिनिमाइज कर सकते हो, है ना। उसके बाद फिर दूसरा होता है कि पोजीशन साइजिंग के बेसिस पे। इन्हीं दोनों चीज़ों के बारे में हम लोग डिटेल में बात करने वाले हैं। सबसे पहला भाई साहब मान के चले कि आपने पचास हज़ार रुपये का कैपिटल आया, यहाँ पे सबसे पहले जितना भी कैपिटल से आप लोग करते होगे, चाहे आप पचास हज़ार का मैंने यहाँ पे एग्जांपल लिया हुआ है एंड पचास हज़ार के बेसिस पे मैं पूरा एकदम से कैलकुलेशन बताने वाला हूँ, है ना, कि आपका आखिरकार कम से कम लॉस कैसे होगा। आपका जो एक ही दिन में आपका पूरा लॉस हो जाता है, वो सारा का सारा कैपिटल एक ही दिन में लॉस हो जाता है, वो एटलीस्ट अगर जो लॉस होगा भी तो अगले पंद्रह दिन बीस दिन एक महीने में आपका लॉस हो पाएगा, है ना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आप अपने अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग कैलकुलेशन कर लेना, है ना। तो यहाँ पे मैंने कैलकुलेशन किया हुआ है कि मान के चलिए पचास हज़ार रुपये सबसे पहले आपको पर डे यानी कि एक दिन में आप रिस्क कितना लेना चाहते हो। तो मैं मान के चलो कि भाई साहब आपको चार से पाँच परसेंट का आप, आपका जो है रिस्क होता ही होता है अगर जो आप Options Trading करते हो, है ना। अगर जो आप लोग स्टॉक इस समय करते हो तो उसमें तो यार दो परसेंट ही काफ़ी बताया जाता है, लेकिन अगर जो Options Trading करते हो, क्योंकि भाई साहब एक एक कैंडल जो है पचास पॉइंट तीस पॉइंट चालीस पॉइंट का कैंडल बनता है, मार्केट बहुत ही ज़्यादा वोलेटाइल रहता है, तो यहाँ पे मिनिमम आपको चार से पाँच परसेंट का आपका रिस्क तो होता ही होता है इन जनरल अगर जो बात करूं Options Trading के लिए, खास करके Options Trading के लिए, है ना। तो यहाँ पे अगर जो आप लोग चार से पाँच परसेंट का रिस्क लेते हो तो अगर जो मान के चलिए एक लाख का एक परसेंट कितना होता है, एक हज़ार होता है, तो पचास हज़ार का एक परसेंट कितना होगा, पाँच सौ। तो उसी तरीके से चार से पाँच परसेंट मैंने बताया ना, तो चार परसेंट यानी कि पाँच सौ इंटू चार करो तो लगभग दो हज़ार। तो इसलिए मैंने बताया चार परसेंट भी अगर जो रिस्क लेते हैं पचास हज़ार का, तो आपका एक दिन का जो रिस्क आता है तो आपका एक दिन का रिस्क दो हज़ार होता है। तो यहाँ पे मैंने ये एग्जाम्पल लिया कि भाई साहब पचास हज़ार के कैपिटल से अगर जो trading करते हो, Options Trading करते हो, तो एक दिन में सबसे ज़्यादा जो ज़्यादा आपका रिस्क रहना चाहिए वो आपका दो हज़ार से ज़्यादा रिस्क नहीं रहना चाहिए। लेकिन यार आप लोग खुद से भी पूछना है ना। जो लोग दस हज़ार से भी करते हैं ना भाई साहब, पाँच हज़ार रुपये एक ही दिन साफ हो जाता है। जो लोग पचास हज़ार से करते हैं वो तो मतलब दस दस हज़ार रुपये, पंद्रह पंद्रह, बीस बीस हज़ार रुपया एक ही दिन में लॉस कर देते हैं। लेकिन नहीं, आपका जो आइडियल वे है, जो बड़े बड़े ट्रेडर के द्वारा ये बताया गया है, जो मैंने बहुत सारे यानी कि जैसे कि मैंने trading इन द जोन जिसमें जो बुक पढ़ा है उसमें बताया गया है, बहुत सारे जो पॉडकास्ट मैंने देखा है, बहुत सारे जो टॉप के ट्रेडर है उनका जो मैंने सुना है, चार से पाँच परसेंट का आपका रिस्क नहीं होना चाहिए। आप अपना कैपिटल, आप अपने कैपिटल के अनुसार आप लोग अपना निकाल लेना कि मेरे को एक दिन में कितना रिस्क लेना है। अब फाइनली बात करते हैं कि भाई साहब एक दिन में तो आपको दो हज़ार का रिस्क लेना है, लेकिन अब आपको कैलकुलेट करना है कि risk per trade. अब एक दिन में तो ऐसा ही नहीं कि आप सिर्फ और सिर्फ एक ही ट्रेड करोगे, है ना, कि एक ही ट्रेड में मैंने दो हज़ार का मेरे को रिस्क ले लेना है। नहीं, आप कोई लोग हैं कि दो ट्रेड करते होंगे। भाई साहब मैं कमेंट में पूछूं तो जितने भी बिगनर लोग हैं वो तो लोग बताते हैं भाई मैंने आज चौदह ट्रेड किया सर, मैंने आज पंद्रह ट्रेड किया, पच्चीस पचास पचास ट्रेड आप लोग करते हो, है ना। तो यार मिस्टेक नहीं करना है। मैक्स टू मैक्स अगर जो आप एक स्कैल्पर भी हो ना तो आपको चार से पाँच ट्रेड से ज़्यादा तो बिल्कुल करना ही नहीं है। जो बड़े बड़े ट्रेडर हैं ना, जो कि पाँच साल आठ साल दस साल जो अपना मार्केट में बिता चुके हैं, वो भी लोग दो से तीन ट्रेड से ज़्यादा नहीं करते हैं। आप लोग कल ही आए हो, आप लोग को यार पता नहीं है ना, मतलब दस दस ट्रेड, भाई साहब <laughs> ऐसी बात नहीं है। मैं भी जब स्टार्ट किया था आज से डेढ़ साल पहले, तो मैं भी एक एक दिन में पंद्रह पंद्रह बीस बीस पचास साठ साठ ट्रेड भी कर सकता था, करता था, है ना। तो यार सभी लोगों का जर्नी इसी तरीके से होता है। लेकिन आपको पचास हज़ार से आप लोग मल्टीपल ट्रेड, कहने का मतलब मल्टीपल ट्रेड करोगे तो आप अगर जो दो हज़ार से आपका रिस्क पर डे, एक दिन में तो दो हज़ार का रिस्क रहेगा, लेकिन अगर जो आप लोग दो ट्रेड करते हो तो इसका मतलब हो कि एक ट्रेड में आपका रिस्क रहेगा एक हज़ार रुपये, तभी तो आप दो ट्रेड करोगे तो आपका एक हज़ार, एक हज़ार दो ट्रेड में आपका रिस्क रहेगा। अगर जो आप मान के चलो कि आप स्कैल्पिंग करोगे तो आप चार ट्रेड करने वाले हो, तो चार ट्रेड में आपको पाँच सौ रुपये, यानी कि एक ट्रेड में आपको पाँच सौ रुपये से ज़्यादा का आपको रिस्क नहीं लेना है। तो ये हो गया risk per trade के बारे में। अब भाई साहब risk per trade and risk per day के बेसिस पे मैं जो ये कैलकुलेशन जो बताने वाला हूँ ना, अगर जो आप ये कैलकुलेशन सीख गए तो भाई साहब हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी के साथ देने वाला हूँ कि जो आपका ये प्रॉब्लम है ना कि एक ही दिन में दस हज़ार रुपये का दस हज़ार रुपये सारा लॉस हो जाता है, एक ही दिन में पचास हज़ार लाते हो पचास हज़ार का सारा लॉस होता है, ये हंड्रेड परसेंट मैं लिख के देता हूँ, सिग्नेचर करके देता हूँ कि ये अगर जो आपने समझ गया तो बिल्कुल भी आपका लॉस नहीं हो रहा होगा, एक ही दिन में आपका कैपिटल वाइप आउट नहीं हो रहा होगा, है ना। तो चलिए फाइनली बात कर लेते हैं। जैसा कि यहाँ पे मैंने बताया, यहाँ पे यार जैसे मैंने बताया पचास हज़ार का मैंने कैलकुलेशन किया होगा कि मान के चलो कि मैं पचास हज़ार से trading कर रहा हूँ, तो सबसे पहले एक ट्रेड के लिए, यानी कि सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ कि अगर जो आप दिन भर में एक ही ट्रेड करोगे एंड आप रिस्क लेने वाले हो दो हज़ार रुपये, जैसे मैंने बताया एक दिन में आप दो हज़ार ही रिस्क लेने वाले हो, तो आप लोग अगर जो ऐसा तो है नहीं कि आप जिस भी ट्रेड में एंट्री करोगे तो उसका कोई फिक्स रहता है कि भाई साहब है ना कि अगर जो दस पॉइंट का स्टॉप लॉस ले रहे हो तो हर एक ट्रेड में दस ही पॉइंट का स्टॉप लॉस नहीं रहता है। कोई ट्रेड ऐसा भी आएगा जिसमें कि बीस पॉइंट का भी स्टॉप लॉस निकलेगा, कोई ट्रेड ऐसा भी आता है जिसमें कि दस पॉइंट का ही स्टॉप लॉस निकल रहा होता है। तो स्टॉप लॉस के बेसिस पे मैं यहाँ पे कैलकुलेशन बताने वाला हूँ, है ना। तो मान के मैंने चला कि कोई ऐसा ट्रेड आपके सामने आया जिसमें कि स्टॉप लॉस बीस पॉइंट का निकल रहा है, तो आपको कितना क्वांटिटी लेना पड़ेगा, तो यहाँ पे मैं उसी के बारे में बताते बताने वाला हूँ, है ना। पोजीशन साइजिंग, कि पोजीशन साइजिंग के बेसिस पे आपका रिस्क मैनेज हो रहा होगा।
आपका जो है कैपिटल वाइप आउट नहीं होगा, एक एक दिन में आपका लॉस नहीं होगा इतना बड़ा बड़ा, है ना। तो आपको क्वांटिटी, पोजीशन साइजिंग को क्वांटिटी यानी कि पोजीशन साइजिंग का मतलब एक लॉट से आप ट्रेड करोगे या फिर दो लॉट से करोगे या फिर तीन लॉट से करोगे, वो आपका यहाँ पे पूरा क्लेरिफाई हो जाएगा, है ना। तो आपको हंड्रेड क्वांटिटी, हंड्रेड क्वांटिटी से आप कर सकते हो, यानी कि हंड्रेड क्वांटिटी निफ्टी फिफ्टी में अगर जो करोगे तो एक लॉट में आपका पच्चीस क्वांटिटी आता है, तो अगर जो आप चार लॉट से करोगे तब आप हंड्रेड क्वांटिटी से कर पाओगे, है ना। तो यहाँ पे मैंने बताया कि अगर जो आप एक ट्रेड के लिए, अगर जो दिन भर में आप एक ही ट्रेड करोगे तो आपका अगर जो कोई भी ऐसा स्ट्रेटजी आपके सामने आया, ऐसा ट्रेड आया जिसका कि स्टॉप लॉस अगर जो 20 पॉइंट हुआ तो आप 100 क्वांटिटी आप ले सकते हो। तो 100 क्वांटिटी अगर जो स्टॉप लॉस भी हिट कर गया तो 100 इंटू ट्वेंटी आपका यानी कि 2000 का आपका रिस्क है, है ना। एक ट्रेड ही अगर जो करने वाले हो एक दिन में तब। वहीं पे अगर जो बात करें कि भाई साहब एक ऐसा ट्रेड आपके सामने है जिसका कि स्टॉप लॉस 10 पॉइंट है, तब यहाँ पे आप 200 क्वांटिटी ले सकते हो, यानी कि चार लॉट की जगह पे आप आठ लॉट से आप ट्रेडिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको 2000 का, फिर भी आपको 2000 का ही आपका लॉस हो रहा होगा। अगर जो आप चार, आप लोग 200 क्वांटिटी यानी कि आठ लॉट से भी अगर जो करोगे तो पर भी मैक्सिमम आपका 2000 का ही लॉस होगा। अगर जो आपको बात करें यानी कि 2000 का ही आपका रिस्क रहेगा, लेकिन स्टॉप लॉस कोई भी ऐसा ट्रेड आया जिसके सामने यानी कि उस ट्रेड में आपका स्टॉप लॉस 5 पॉइंट का ही आ रहा है, तो इसमें तो आप लोग 400 क्वांटिटी भी ले सकते हो, यानी कि 16 लॉट से भी कर सकते हो। लेकिन वहीं पे गेम तब चेंज हो जाएगा जब आप यहाँ पे दिन भर में आप दो ट्रेड लेने वाले हो, यानी कि आपने सोचा कि नहीं नहीं मैं तो दो ट्रेड लूंगा एटलीस्ट, है ना। तो अगर जो दो ट्रेड लोगे तो आपका कितना हो गया, एक दिन में आप 2000 रिस्क ले, रिस्क लेने वाले थे तो आपको एक ट्रेड में फिर 1000 का ही रिस्क लेना पड़ेगा। तभी तो आपका रिस्क आपका एक ट्रेड में 1000 इंटू दो ट्रेड लोगे तो आपको 2000 का रिस्क होगा। तो यानी कि एक ट्रेड में आप एक ही हज़ार का रिस्क लेने वाले हो। तो इस केस में अगर जो स्टॉप लॉस 20 पॉइंट का निकल के आता है तो आपको 50 क्वांटिटी ही लेना पड़ेगा। जहां पे यहाँ पे आप 100 क्वांटिटी ले पाते थे, स्टॉप लॉस वही 20 पॉइंट है, आप लोग 2000 का लेने वाले हो, लेकिन यहाँ पे एक ही ट्रेड आप एक दिन में यानी कि एक ही ट्रेड लेने के लिए सोचे हुए थे, लेकिन यहाँ पे आप दो ट्रेड लेने के लिए सोच रहे हो, यानी कि एक ट्रेड में आपका एक हज़ार का, एक हज़ार का ही आप लॉस करने वाले हो, तो आपको बीस पॉइंट, बीस पॉइंट का स्टॉप, स्टॉप लॉस रहेगा। तो आप 50 क्वांटिटी यानी कि 100 क्वांटिटी से आपको 50 क्वांटिटी यानी कि लॉट साइज आपको कम करना पड़ेगा, यानी कि कम लॉट से आपको ट्रेड करना पड़ेगा। वहीं पे अगर जो भाई साहब अगर जो 10 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है तो आप 100 क्वांटिटी से करोगे, अगर जो 5 पॉइंट का स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है तो आप टू, सॉरी, टू हंड्रेड, टू हंड्रेड है ना, 200 क्वांटिटी से आप यहाँ पे कर रहे होंगे, है ना। तो इस तरीके से मैंने बताया है ना, 50, 100, 400 का आधा, दो सौ, दो सौ के एक सौ, चार सौ का आधा यानी कि दो सौ, हाँ यहाँ पे 200 क्वांटिटी से आप लोग कर रहे होंगे ना। तो इस तरीके से यहाँ पे दो लॉट। अब फाइनली बताने वाले जो कि इसका कैलकुलेट, इसका जो है फाइनली कंक्लूजन जो बताने वाला हूँ ना, उससे आपको समझ में आएगा, है ना। अब फाइनली कि नहीं भैया मैं तो है ना चार, चार ट्रेड में करूंगा, दिन भर में मैं चार ट्रेड करूंगा, है ना, चार ट्रेड में मैं जो है TRADING करूंगा, है ना, यानी कि चार ट्रेड में एंट्री करूंगा, यानी कि एक दिन में मैं चार ट्रेड करूंगा। तो आपका रिस्क यानी कि आप लोग ये तो खैर फाइनली आपने सोच लिया कि मेरे को आपका आपको रिस्क कितना लेना है, एक दिन में 2000 का ही रिस्क लेना है। तो अगर जो चार ट्रेड करने वाले हो तो आपको 500 का ही, एक ट्रेड में आपको 500 से ज़्यादा का रिस्क नहीं लेना पड़ेगा। अगर जो आप 500 का रिस्क लेने वाले हो एंड अगर जो आपका कोई ऐसा ट्रेड है जिसमें कि 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस आ रहा है तो ओनली एंड ओनली आपको एक लॉट से ही TRADING करना पड़ेगा, यानी कि एक लॉट यानी कि 25 क्वांटिटी अगर जो निफ्टी 50 की बात करूँ, है ना। अगर जो आप रिस्क 500 ही लेने वाले हो, लेकिन अगर जो स्टॉप लॉस किसी का 10 पॉइंट निकल के आ रहा है तो यहाँ पे आप 50 क्वांटिटी भी लेने वाले हो। एंड अगर जो आपका 500 के रिस्क में अगर जो स्टॉप लॉस किसी का 5 पॉइंट निकल के आ रहा है तो यहाँ पे 100 क्वांटिटी यानी कि आप लोग चार लॉट से भी कर सकते हो। तो भाई साहब यहाँ पे मैं समझाने का बात अगर जो आपको बात मतलब समझ में आ गया होगा कि अगर जो आप सबसे पहले एक दिन का आपको निकालना है कि आपको एक दिन का रिस्क कितना लेना है, अब एक दिन में आपको कितना ट्रेड करना है उसके बेसिस पे आपको डिसाइड करना है कि मेरे को एक ट्रेड में कितना रिस्क लेना है एंड उसके अकॉर्डिंग आपका लॉट साइज इंक्रीज हो रहा होगा, यानी कि पोजीशन साइजिंग। यहाँ पे मैंने क्या बताया है कि भाई साहब पोजीशन साइजिंग के बेसिस पे आपका रिस्क बड़ा हो रहा होता है, आपका रिस्क छोटा हो रहा होता है। लेकिन आप लोग क्या मिस्टेक करते हो कि नहीं नहीं मेरे को तो ट्रेड भी करना है, दिन भर में 4 से 5 ट्रेड करना है, भाई साहब मेरा स्टॉप लॉस 20 पॉइंट का ही आता है, लेकिन भैया मैं तो 100 क्वांटिटी से नहीं, मैं तो 200 क्वांटिटी एक ही ट्रेड में ले लेता हूँ। तो 200 क्वांटिटी अगर जो लोगे तो भाई साहब एक ही ट्रेड में डायरेक्टली आपका दो की जगह पे आप एक ट्रेड भी अगर जो करोगे तो आपका डायरेक्टली 200 क्वांटिटी से करोगे तो आपका 4000 का लॉस जो है आपका होगा एक दिन में। एंड यहाँ पे एक ट्रेड के लिए अगर जो आप लोग चार ट्रेड करोगे तो भाई साहब चार इंटू चार कर लो, यानी कि 16,000 का आपका लॉस होगा एक ही दिन में, है ना। तो इसके बेसिस पर मैं ये बताने वाला हूँ कि भाई साहब सबसे पहले यानी कि आपको पोजीशन साइजिंग के बारे में भी सोचना पड़ेगा कि आपको कितना क्वांटिटी से आपको करना है, स्टॉप लॉस के बेसिस पे आपका पोजीशन साइजिंग आपका डिसाइड हो रहा होता है एंड रिस्क आपको एक दिन में कितना लेना है इसके बेसिस पे आपको सारा कैलकुलेशन इस तरीके से आपको करना पड़ता है, है ना। यानी कि आपको स्टॉप लॉस के बेसिस पे आपको पोजीशन साइजिंग की कितना क्वांटिटी से आप करने वाले हो ये आपको डिसाइड करना पड़ेगा। इसके साथ साथ सबसे पहले आपको एक दिन में कितना रिस्क लेना है, एक दिन में कितना रिस्क लेना है, तो एक ट्रेड में आपको कितना रिस्क लेना है, ये अगर जो सारा कैलकुलेशन करने के बाद अगर जो TRADING करोगे ना तो भाई साहब ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आपका रिस्क बहुत यानी कि आपका कैपिटल एक ही दिन में वाइप, वाइप आउट हो जाए। यानी कि आपने सोच लिया कि मेरे को 2000 का ही रिस्क लेना है, तो भाई साहब आप ये डिसाइड करो कि आपको एक ट्रेड करना है फिर दो ट्रेड करना है। अगर जो दो ट्रेड करना है तो आपका एक ट्रेड में आपको 1000 का ही आपको लॉस लेना है। तो आप अगर जो किसी भी स्टॉप लॉस किसी भी अगर जो ट्रेड में एंट्री करो जिसका कि स्टॉप लॉस 20 पॉइंट का निकल के आ रहा है तो आपको 50 क्वांटिटी आपको लेना है, यानी कि दो लॉट से आपको ट्रेड करना है। लेकिन कोई ऐसा ट्रेड आपको आ रहा है जिसमें कि 10 पॉइंट का आपका स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है तो आप इसमें फिर आप हंड्रेड, हंड्रेड क्वांटिटी कर सकते हो, यानी कि चार लॉट से आप कर सकते हो। लेकिन ऐसा नहीं कि आपका 20 पॉइंट का स्टॉप लॉस ले रहा है, अगर जो आप 100 क्वांटिटी से करोगे तो आपका डायरेक्टली एक ही ट्रेड में फिर आपका यानी कि उस, उस दिन फाइनली आपका एक ही ट्रेड में आपका 2000 का फाइनली स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा। लेकिन आपने तो सोचा हुआ था कि मेरे को दो ट्रेड करना है, है ना, तो उस तरीके से आपका 4000 का आपका लॉस हो जाएगा। तो इस तरीके से भाई साहब आप अपने रिस्क को मिनिमाइज कर सकते हो, यानी कि आपको एक दिन का आपको सबसे पहले ये सोच लेना कि एक दिन में मेरे को कितना रिस्क लेना है, एक दिन में कितना ट्रेड करना है, एक दिन में कितना ट्रेड करना है। तो स्टॉप लॉस के बेसिस पे आपको फाइनली ये पोजीशन साइजिंग आपको जो है डिसाइड करना पड़ेगा कि मेरे को एक लॉट से करना है या फिर दो लॉट से एंट्री करना है, फिर तीन लॉट से एंट्री करना है ना। तो इस तरीके से भाई साहब अगर जो कैलकुलेशन करके करोगे ना तो 100% कन्फर्म है, वो आपको भी दिख रहा होगा, जो कि मैंने पूरा डिटेल में बताया वो आपको भी समझ में आ गया होगा, है ना, कि आखिरकार मेरे को क्या किस तरीके से trading करना है जिसके बेसिस पे मेरा लॉस कम हो रहा होगा, है ना। तो बाकी बस सर इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मेक श्योर चैनल पे नए हो चैनल को आप सब लोग सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा। बाकी बस इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। Thank you so much, wish you all the best. Make sure video यार अच्छी लगी वीडियो को लाइक जरूर से जरूर कर दीजिएगा, एंड चैनल पे नए हो चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब भी जरूर से जरूर कर लीजिएगा, है ना। Thanks so much, wish you all the best, love you all, thanks much.